Good evening to all of you. स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे जो हम लोगों ने Bihar daroga mains के लिए Kiran Publication की जो रहमान सर के द्वारा पब्लिश की गई है बुक, उस बुक से हम लोग Practice Set देख रहे हैं। आज हम लोग देखेंगे Practice Set नंबर थ्री। इससे पहले वन और टू जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर इसका आपको pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, और वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ इसका pdf जो है वो ऑलरेडी प्रोवाइड करवा दिया गया है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि क्रूड ऑयल को कभी-कभी मधुर क्यों कहा जाता है। तो देखिए, क्रूड ऑयल में हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड का अंश कम होने से यह कुछ मधुर हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, यह सल्फर का अंश कम होने से कुछ मधुर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है कि सिलिकॉन क्या है। तो सिलिकॉन आप लोगों को पता ही है कि यह एक क्या है, अर्धचालक सेमीकंडक्टर है। जैसे देखिए, कोई भी वैसा पदार्थ जिसकी विद्युत प्रतिरोधकता जो है वो कुचालक और सुचालक की प्रतिरोधक क्षमता के बीच होती है उसको अर्धचालक कहा जाता है। जैसे कि जर्मेनियम हो गया, सिलिकॉन हो गया, ये सब क्या है, अर्धचालक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक, अर्धचालक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आणविक कक्षा का अभिन्यास जो है वो किससे नियंत्रित होता है। तो आणविक कक्षा का अभिन्यास की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये चुंबकीय क्वांटम संख्या से नियंत्रित होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। देखिए, क्वांटम संख्या जो है वो चार संख्याओं का समूह है जो एक परमाणु के इलेक्ट्रॉन के बारे में पूर्ण सूचना देता है, और आणविक कक्षा का जो अभिन्यास है वो चुंबकीय क्वांटम संख्या द्वारा नियंत्रित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, कह रहा है कि पशुओं में हीमोग्लोबिन के सदृश पौधे में कौन सा अणु होता है। तो यह कौन होता है, साइटोक्रोम होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, cytochrome. Next question कह रहा है कि शीत संवेदी पादपों की झिल्ली लिपिड में क्या होता है। तो देखिए, शीत संवेदी पादपों के झिल्ली लिपिड में सत संतृप्त और असंतृप्त फैटी एसिड जो होता है वो एक रेशियो दो के अनुपात में पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा उच्च अनुपात में असंतृप्त वसाम्ल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number four. Next question कह रहा है कि करक्यूमिक किससे पृथक किया जाता है। देखिए, करक्यूमिक जो होता है वो जनरली हल्दियों में पाए जाने वाला एक फिनोलोइक यौगिक होता है जो कि कैंसरग्रस्त ऊतकों के मरम्मत में सहायक होता है, और इसी यौगिक तत्व के कारण हल्दी का रंग जो होता है वो पीला होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, हल्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जिस प्रक्रिया के माध्यम से अतिरिक्त प्रकाश ऊर्जा प्रकाश संश्लेषण में छितरा जाती है उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। तो उस प्रक्रिया को समन कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक, समन कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधे किसकी अधिकता के कारण मुरझाने लगते हैं। तो देखिए पौधे जो पौधे जो हैं वो आमतौर पर अगर उससे पौधे में पानी की कमी हो जाती है तो उस जो है वो मुरझाने लगता है और उसकी संरचना जो है वो झुक जाती है, जिसको कि पौधे की बिल्टिंग भी कहा जाता है, मतलब मुरझाना कहा जाता है। ये जनरली जो होता है वो किसके कारण होता है, पौधे में पानी की कमी, मतलब कि अधिक बाष्पीकरण हो जाएगा तो उसको कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number four. Next question कह रहा है कि पल्सर होते हैं। देखिए पल्सर की अगर बात करते हैं तो यह तेज़ी से घूमने वाला तारा होता है, जो कि एक उच्च चुंबकीय घूर्णन करने वाला न्यूट्रॉन तारा है, जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विकिरण उत्सर्जित करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, तेजी से घूमने वाले तारे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, कह रहा है कि निम्नलिखित प्रतिक्रिया में ऑक्सीकारक बताइए। F E two O three क्या है, यही तो ऑक्सीकारक है। उसके बाद टू एल की बात कीजिएगा तो ये अपकारक हो जाएगा। अगर आप कारक पूछेगा तो टू एल और F E two O three जो होगा वो ऑक्सीकारक होगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, F E two O three. Next question कह रहा है कि त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था के शीर्ष पर क्या है। देखिए आप लोग पढ़े होंगे एक कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा पंचायती राज को त्रिस्तरीय ढांचा, मतलब कि ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, खंड स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद के गठन की व्यवस्था की गई है। यहाँ आपसे पूछ रहा है शीर्ष पर क्या है, तो शीर्ष पर क्या है, जिला परिषद है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, जिला परिषद। ध्यान रखिएगा सर्वप्रथम बलवंत राय मेहता समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज की जो है वो सिफारिश की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष जो होता है वो उपराष्ट्रपति होता है। भले ही उपराष्ट्रपति जो है वो राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है, फिर भी वो राज्यसभा की सभापति होने के नाते राज्यसभा की अध्यक्षता करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, भारत का राष्ट्रपति, ओ सॉरी उपराष्ट्रपति। ध्यान रखिएगा आप लोगों को इससे याद रखना है एक अनुच्छेद तिरसठ, अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार ही भारत का एक उपराष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कह रहा है कि संविधान के अनुसार लोकसभा के स्पीकर को उसके पद से हटाया जा सकता है यदि। देखिए ये हटाने की बात कर रहा है, तो हटाया कब जा सकता है, सदन के सभी सदस्यों के बहुमत के द्वारा अगर प्रस्ताव पारित हो जाता है तो लोकसभा के स्पीकर को उसके पद से हटाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन। लेकिन ध्यान रखिएगा एक अनुच्छेद आप लोग पढ़े होंगे 93, अनुच्छेद 93 के अनुसार लोकसभा जो है वो अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का चुनाव करती है। अध्यक्ष जो है वो उपाध्यक्ष को तथा उपाध्यक्ष जो है वो अध्यक्ष को अपना त्याग पत्र दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कह रहा है कि फ्रांसीसी क्रांति से संबंध pamphlet what is the third estate किसने लिखा था। तो देखिए what is the third estate जो है वो एक फ्रांसीसी विचारक और पादरी था जिनका नाम था अब्बे इमानुअल जोसेफ सीएम, उसके द्वारा 1789 में लिखा गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान के निर्माताओं ने स्व सरकार का संसदीय स्वरूप जो है वो कहाँ से ग्रहण किया था? तो स्व सरकार का संसदीय स्वरूप जो है वो यूके से लिया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, यूके से। ध्यान रखिएगा, अगर यूएसए की बात करते हैं मतलब अमेरिका की बात करते हैं तो अमेरिका से संघात्मक शासन प्रणाली, मूल अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद, न्यायिक पुनर्वलोकन, राष्ट्रपति, राष्ट्रपति पर महाभियोग, ये सब जो है वो सब जो है वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत एक जो है वो एक धर्मनिरपेक्ष सेकुलर देश है, इसका तात्पर्य क्या है? तो इसका तात्पर्य है कि उसका जो है वो कोई राज्य स्तर पर धर्म नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, उनका कोई राज्य स्तर पर धर्म नहीं है। याद रखिएगा, भारत के संविधान के बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था जिसके द्वारा एक पंथ निरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया था, जिसका मतलब यह होता है कि भारत किसी विशेष धर्म को राजधर्म की मान्यता नहीं प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है कि प्रस्तावना में वर्णित समाजवाद का आदर्श क्या है? तो प्रस्तावना में वर्णित समाजवाद का आदर्श है राष्ट्रीय संपदा के समान वितरण का ध्येय रखता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, राष्ट्रीय संपदा के समान वितरण का ध्येय रखता है। याद रखिएगा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना को संविधान की आत्मा भी कहा जाता है और अब तक प्रस्तावना को मात्र एक बार बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा संशोधित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कह रहा है कि राज्यसभा में बैठकों की अध्यक्षता करता है। तो अभी हम लोगों ने देखा था राज्यसभा में बैठकों की अध्यक्षता जो है वो उपराष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। राज्यसभा से भी कुछ तथ्यों को याद रखिएगा। राज्यसभा का जो गठन है वो तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था और इसकी पहली बैठक जो है वो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को किया गया था। राज्यसभा के सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु चाहिए तीस वर्ष। राज्यसभा जो है वो एक अस्थायी सदन है जो कभी भंग नहीं हो सकती। इसके सदस्यों का कार्यकाल होता है छः वर्ष, जिसमें कि प्रत्येक दो वर्ष पर एक तिहाई सदस्य जो हैं वो सेवा निवृत्त हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो यह जो है वो संविधान के भाग तीन को कहा जाता है, जिसमें कि मौलिक अधिकार का वर्णन है अनुच्छेद बारह से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक, भाग तीन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान के भाग चार में राज्य सरकारों के लिए एक समान संरचना निर्धारित की गई है, यह लागू होती है। तो यह जो है वो जम्मू कश्मीर को छोड़कर सभी राज्यों पर लागू होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। भारत के संविधान के भाग चार की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें क्या है, राज्य के नीति निदेशक तत्व है, जिसका कि विवरण जो है वो अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूलभूत संविधान में कौन से भाग में कल्याण राज की संकल्पना जो है वो सम्मिलित की गई है? तो यह कौन से भाग में है? राजनीतिक निर्देशक तत्वों में, जो कि संविधान के भाग चार में है। अभी हम लोगों ने देखा था संविधान का भाग चार में ही राज्य के नीति निर्देशक तत्व का विवरण किया गया है, जो कि आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। नीति निर्देशक तत्व जो है वो राज्य को यह निर्देश देता है कि राज्य लोक कल्याण के लिए ऐसी सामाजिक व्यवस्था की स्थापना करे जिससे सामाजिक, आर्थिक और राज, राजनीतिक न्याय हर किसी को मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, कह रहा है कि संविधान में मौलिक कर्तव्य जो है वो किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था? तो आप लोग पढ़े होंगे मौलिक कर्तव्य जो है वो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू। याद रखिएगा मूल कर्तव्य जो है वो अनुच्छेद इक्यावन क के तहत भाग चार के क में विवरण किया गया है। सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर इसको सोवियत संघ के संविधान से लिया गया है। इस उस समय जब लिया गया था बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा, उस समय मौलिक कर्तव्य दस हुआ करते थे, लेकिन फिर छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को शामिल किया गया है और अभी फिलहाल हमारे संविधान में ग्यारह मौलिक कर्तव्यों का विवरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सोने का जो सिक्का है वो सर्वप्रथम भारत में किसके शासनकाल में शुरू हुआ था? तो देखिए भारत में सर्वप्रथम जो है सोना ग्रीक जो यूनान शासकों थे उन्होंने चलाया था। ग्रीक शासकों के सोने के सिक्के पर एक ओर राजाओं की आकृति बनी हुई होती थी और दूसरी ओर किसी देवता की मूर्ति पर मूर्ति के चिन्ह बनाए गए हुए होते थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number two Greek. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है वो जैन धर्म के असली संस्थापक माने जाते थे? तो जैन धर्म के असली संस्थापक जो हैं वो उसके चौबीसवें तीर्थंकर हुआ हुए थे, जिनका नाम था महावीर स्वामी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर वर्धमान महावीर। महावीर से कुछ तथ्यों को याद रखिएगा। महावीर का जो जन्म है वो पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। इनके बचपन का नाम वर्धमान था और फिर इनकी बहत्तर वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो जाती है पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में पावापुरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, कह रहा है कि मंदिर निर्माण कला में विमान शैली का प्रचलन जो है वो किसके शासनकाल में हुआ है? विमान शैली का प्रचलन जो है वो चोल वंश के शासनकाल में हुआ है। आप लोगों को याद होगा तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर, जिसे कि राजराज चोल ने लगभग एक हज़ार ईसा ईस्वी में बनवाया था। उसी बृहदेश्वर मंदिर का जो सबसे महत्वपूर्ण अंग है वो है एक गर्भगृह और दूसरा विमान। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू चोल वंश। चोल वंश की अगर बात करते हैं तो चोल वंश के संस्थापक थे विजयालाल, इसकी राजधानी थी तंजौर। संपूर्ण चोल साम्राज्य जो था वो छह प्रांतों में विभक्त था और नटराज की प्रतिमा को चोल कला का सांस्कृतिक सार भी कहा जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 29, कह रहा है जैन धर्म के अनुसार तीर्थंकरों की कुल संख्या कितनी है? तो जैन धर्म के अनुसार कुल 24 तीर्थंकर हुए थे। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4, 24 तीर्थंकर, जो कि 24वें तीर्थंकर थे महावीर स्वामी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नालंदा विश्वविद्यालय जो है वो किस लिए प्रसिद्ध था? नालंदा विश्वविद्यालय जो है वो मुख्य रूप से बौद्ध धर्म दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3, बौद्ध धर्म दर्शन। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो है वो कुमार गुप्त के द्वारा करवाया गया था और इस विश्वविद्यालय में जो शिक्षा का माध्यम था वो पाली भाषा था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 31, कह रहा है कि किसने सिखों में एकता लाई एवं पंजाब में राज्य स्थापित किया? ये बात कर रहा है रंजीत सिंह की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 2, रंजीत सिंह। रंजीत सिंह से ध्यान रखिएगा, रंजीत सिंह जो थे वो 1799 में लाहौर के शासक बने थे। रंजीत सिंह का जो राज्य था वो 4 सूबों में बटा हुआ था, पेशावर, कश्मीर, मुल्तान और लाहौर। राजधानी लाहौर हुआ करती थी। और एक क्वेश्चन और भी पूछा जाता है कि रंजीत सिंह को कोहिनूर का हीरा किससे प्राप्त हुआ था? तो रंजीत सिंह को कोहिनूर हीरा जो है वो शाह शुजा से प्राप्त हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इक्ता प्रथा जो है वो निम्नलिखित में से किसके समय प्रचलित थी? इक्ता प्रथा जो है वो इल्तुतमिश को भारत में इक्ता प्रथा की शुरुआत का श्रेय दिया जाता है, यानी कि दिल्ली सल्तनत के समय था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली सल्तनत के समय। इक्ता जो होता था वो जनरली सैनिक अधिकारियों को दी गई भूमि थी जिसका वो लगान वसूल करते थे, किंतु उन्हें इस भूमि पर स्वामित्व जो है वो प्रदान नहीं किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली सल्तनत के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर 33 कि संभाजी के पश्चात निम्नलिखित में से किसने मराठा राज की बागडोर संभाली थी? देखिए राजा राम जो था वो संभाजी के बाद मराठा राज की बागडोर संभाला था। संभाजी के मृत्यु के समय उसका जो पुत्र था साहू, उसकी उम्र मात्र 7 साल की थी। इसीलिए शिवाजी का जो छोटा बेटा था राजा राम, उसी को राजा घोषित किया गया था और रायगढ़ में उसका राजाभिषेक किया गया था। राजा राम जो था वो संभाजी के पुत्र साहू के प्रतिनिधि के रूप में शासन किया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Raja Ram. Next question कह रहा है कि सबसे पहली रेलवे लाइन जो है वो किसके शासनकाल में निर्मित हुई? तो सबसे पहली रेलवे लाइन जो है वो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में डलहौजी के शासनकाल में बम्बई से थाने के बीच बिछाई गई। इसी के शासनकाल में अठारह सौ चौवन में पहली बार डाक टिकटों का भी प्रचलन आरंभ हुआ था, ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Lord Dalhousie के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि क्लेमेंट एटली की घोषणा ने संसद में इनमें से किसकी उद्घोषणा की थी? देखिए क्लेमेंट एटली जो था वो फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में एक उद्घोषणा करता है और कहता है कि ब्रिटिश सरकार जो है वो निश्चित रूप से जून 1948 से पहले भारतीयों को पूर्ण सत्ता जो है वो सौंप देगी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3, ब्रिटेन का भारत छोड़ने का निर्णय। क्लेमेंट एटली से याद रखिएगा, भारत की आज़ादी के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जो था वो क्लेमेंट एटली ही था और इटली जो था वो लेबर पार्टी का नेता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में स्थानीय स्वशासन की स्थापना में निम्न में से किसने गहरी रुचि ली थी? स्थानीय स्वशासन की स्थापना में से जो गहरी रुचि लेने वाला था वो था लॉर्ड रिपन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number two Lord Ripon. Lord Ripon के काल की कुछ प्रमुख घटनाएं याद रखिएगा, जैसे कि प्रथम वास्तविक जनगणना इसी के टाइम हुआ था, हंटर कमीशन का गठन हुआ था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त किया गया था, इल्बर्ट बिल विवाद हुआ था। ये सब जो है वो लॉर्ड रिपन के काल की कुछ प्रमुख घटनाएं थीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार के सबसे पहले सूफी संत कौन थे? तो बिहार के सबसे पहले सूफी संत थे इमाम, इमाम ताज फ़कीह। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, इमाम ताज फ़कीह। और बिहार में आरंभिक सूफियों में बारहवीं शताब्दी में मनेर में बसने वाले संत इमाम ताज फ़कीह जो हैं वो प्रमुख थे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक कौन थे? आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक की अगर बात करते हैं तो वो हैं सुभाष चंद्र बोस। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, सुभाष चंद्र बोस। बात है इकतीस अक्टूबर 1943 को, जब सिंगापुर में आज़ाद हिंद सरकार का गठन जो है वो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। आज़ाद हिंद फौज ने ब्रिगेडों का नाम जो है वो Subhash brigade, Gandhi brigade, Nehru brigade और महिलाओं का एक ब्रिगेड हुआ करता था जिसका नाम था लक्ष्मीबाई ब्रिगेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, कह रहा है इंदिरा गांधी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है वो सर्वप्रथम कब विभाजित हुआ था? तो इंदिरा गांधी के समय शासनकाल में सर्वप्रथम 1969 में कांग्रेस जो है वो दो दलों में बट गया था, एक था सत्तारूढ़ कांग्रेस और दूसरा था संगठन कांग्रेस। और इसी विभाजन के बाद फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में चुनाव होता है, लोकसभा चुनाव, उसमें सत्तारूढ़ कांग्रेस पार्टी जो है वो विजय होती है और उसे ही फिर वास्तविक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के रूप में मान्यता जो है वो दे दी जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, 1969 में। आगे कह रहा है कि बिहार में वर्तमान में पटना कॉलेज का जो उत्तरी इमारत है वो डच फैक्ट्री था, वर्तमान गुलजार बाग स्थित गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस क्या थी? तो देखिए पटना कॉलेज जो था वो तो डच फैक्ट्री था, लेकिन वर्तमान जो गुलजार बाग स्थित जो गवर्नमेंट प्रिंटिंग प्रेस था वो अंग्रेजों की फैक्ट्री थी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, अंग्रेजों की फैक्ट्री। गुलजार बाग से एक चीज़ याद रखिएगा, गुलजार बाग को मीर कासिम का भाई गुलजार अली जो था वही बसाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस धातु का भूपरपट्टी में सर्वाधिक बाहुल्य है? तो पृथ्वी के भूपरपट्टी में सर्वाधिक बाहुल्य जो है वो सिलिकॉन और एल्युमिनियम का होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number three, aluminium. Next question कह रहा है कि वायुमंडल की न्यूनतम परत क्या कहलाती है? तो वो ट्रोपोस्फेयर यानी कि क्षोभ मंडल कहलाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू। और ऋतु और मौसम संबंधी लगभग जो सभी घटनाएं हैं जो मानव पर प्रभाव डालती है वो इसी परत में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते हैं? तो रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते हैं? क्योंकि कम आर्द्रता के कारण। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, कम आर्द्रता के कारण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि डोल ड्रम इनसे संबंधित है। डोल ड्रम की अगर हम लोग बात करते हैं तो भूमध्य रेखा के निकट प्रशांत और हल्की परिवर्तनशील हवाओं का क्षेत्र जो है वो डोल ड्रम कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 1। नेक्स्ट है हमारा कि इनमें से किस देश को यूरोप का कॉकपिट कहा जाता है? तो यूरोप का कॉकपिट जो है वो बेल्जियम को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A, Belgium. Belgium जो है वो विश्व में हीरे का सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि लुफ्थांसा क्या है? तो यह एक जर्मन वायु मार्ग है और इसी नाम से जर्मनी में हवाई सेवाएं जो है वो दी जाती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3, जर्मन वायु मार्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि किस शहर में नोटरडेम का गिरजाघर जो है वो अवस्थित है? तो नोटरडेम गिरजाघर जो है वो फ्रांस की राजधानी पेरिस में अवस्थित है। यह एक प्रकार का एक प्राचीन गिरजाघर है जो कि गोथिक स्थापत्य कला के लिए विश्वविख्यात है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3, पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गोदावरी नदी जो है वो बहती है। गोदावरी नगर नदी की अगर बात करते हैं तो इसका उद्गम जो है वो महाराष्ट्र के नासिक जिले के दक्षिण पश्चिम में स्थित है और इसका 50% भाग जो है वो महाराष्ट्र में है और शेष जो है वो कर्नाटक, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में है। साथ ही साथ याद रखिएगा यह प्रायद्वीपीय पठार की सबसे बड़ी नदी है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा महाराष्ट्र, कर्नाटक, उड़ीसा एवं आंध्र प्रदेश में से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी किस राज्य में स्थित है? तो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी जो है वो सिक्किम में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 3। याद रखिएगा कंचनजंगा जो है वो हिमालय की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है और यह जो है वो पूर्वी हिमालय में सिक्किम और नेपाल सीमा पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार की सर्वाधिक ऊंची पहाड़ी चोटी कौन सी है? तो वो है सोमेश्वर पहाड़ी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सोमेश्वर पहाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा जो है वो किस मानसून से होती है? तो यह होती है जनरली दक्षिण पश्चिम मानसून से और भारत में अधिकांश वर्षा भी जो है वो इसी मानसून के कारण होती है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4, दक्षिण पश्चिम मानसून से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? तो कृष्णा नदी का जो उद्गम है वो महाबलेश्वर के निकट पश्चिमी घाट से होता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा option number A, Mahabaleshwar. Krishna नदी जो है वो महाराष्ट्र, कर्नाटक, दक्षिणी आंध्र प्रदेश से होकर बहती है और भीमा और तुंगभद्रा जो है वो इसकी सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाली उपलब्ध मृदा का प्रकार क्या है? तो वो है काली मिट्टी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 2, काली मिट्टी। काली मिट्टी का जो निर्माण है वो बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से होता है। इस मिट्टी का काला रंग जो है वो टिटेनिफेरस मैग्नेटाइट और जीवाश्म की उपस्थिति के कारण होता है और यह जो है वो कपासी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि कपास की खेती के लिए यह सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? बिहार का क्षेत्रफल कितना है? 94163 वर्ग किलोमीटर। और भारत के कुल क्षेत्रफल की अगर बात करते हैं तो वो है 3287240 वर्ग किलोमीटर। अब इन दोनों का परसेंटेज निकाल लीजिएगा तो लगभग 2.86% आएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, दो दशमलव आठ छः प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि महानंदा नदी जो है वो गंगा में कहाँ मिलती है? महानंदा की अगर बात करते हैं तो यह हिमालय से निकलती है और यह जो है वो उत्तरी बिहार की पूर्वी नदी है और यह नदी जो है वो पूर्णिया तथा कटिहार जिला में बहते हुए कटिहार के दक्षिण पूर्व में जाके गंगा नदी में मिल जाती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, कटिहार के दक्षिण पूर्व में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है राष्ट्रपति राज्यों में निम्नलिखित में से के तहत राष्ट्रपति शासन आरोपित करता है। ये आप लोगों को पता ही है कि राष्ट्रपति शासन जो है वो अनुच्छेद 356 के तहत। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, अनुच्छेद 356 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मौलिक अधिकारों का उल्लेख जो है वो किसमें किया गया है? मौलिक अधिकारों का उल्लेख जो है वो संविधान के भाग तीन में किया गया है, अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 तक। टोटल जो थे वो सात मौलिक अधिकार थे हमारे मूल संविधान में, लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है और वर्तमान में हमारे पास छः मौलिक अधिकार जो हैं वो हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा है निम्नलिखित में से किस अधिकार की डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा बताया था? यह जो है वो संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसका उल्लेख जो है वो अनुच्छेद 32 से लेकर 35 में किया गया है, इसी को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा बताया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, संवैधानिक उपचार का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्लैंक जंतु विज्ञान की शाखा है जो उभयचरों के अध्ययन से संबंधित है। तो उभयचरों के अध्ययन से कौन संबंधित है? सरीसृप विज्ञान। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सरीसृप विज्ञान, जिसको कि हर्पेटोलॉजी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ब्लैंक को माइक्रोस्कोप के माध्यम से देखे जाने वाली कोशिकाओं, ऊतकों और अंगों की सूक्ष्म शरीर रचना माइक्रो एटोनॉमी के अध्ययन का विज्ञान कहा जाता है। तो यह किसको? ऊतक विज्ञान को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, ऊतक विज्ञान को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान हरे पौधे सूरज के प्रकाश से ऊर्जा का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड और पानी से को संश्लेषित करने के लिए करते हैं। तो पानी से ग्लूकोज को संश्लेषित करने के लिए करते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, ग्लूकोज को।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विल्सन रोग का लक्षण नहीं है, यह आपसे पूछ रहा है। बोलने, निगलने या शारीरिक समन्वय में समस्याएं, ये है। अनियंत्रित गतिविधियों या मांसपेशियों में अकड़न, ये भी है। पैरों या पेट में फ्लूइड बनना, ये भी है। रतौंधी नहीं है। रतौंधी की अगर बात करते हैं तो रतौंधी आंखों की एक बीमारी है, विल्सन का ये लक्षण नहीं है। आगे है कि बेरिएट्रिक सर्जरी किसी व्यक्ति में परिवर्तित लाती है, तो बेरिएट्रिक सर्जरी का जो मूल सिद्धांत है वो भोजन का सेवन प्रतिबंधित करना और पेट और आंतों में भोजन के अवशोषण को कम करना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, पाचन तंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एटी, कह रहा है कि किसकी कमी से रिकेट्स का रोग होता है। तो रिकेट्स का रोग जो है वो विटामिन डी के कमी से होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, विटामिन डी के कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है वो रक्त में ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को कम कर देती है, तो यह कर देता है कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number three, carbon monoxide, जिसको कि सीओ कहा जाता है। देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त में ऑक्सीजन ले जाने की क्षमता को इसीलिए कम कर देती है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन की तुलना में हीमोग्लोबिन के प्रति अधिक घनिष्ठता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वाटरलू युद्ध में नेपोलियन को अंत में किस वर्ष पराजय मिली थी। देखिए तो इसको मिला था अठारह सौ पंद्रह में। इसी समय वाटरलू का युद्ध जो है वो आ, हुआ कहाँ था, वो वर्तमान में बेल्जियम में के पास एक वाटरलू नामक एक स्थान था, वहीं लड़ा गया था। उस समय बेल्जियम जो था वो संयुक्त राज्य नीदरलैंड का एक भाग हुआ करता था। और इसी युद्ध में वेलिंगटन के ड्यूक के नेतृत्व में सात राष्ट्रों की संयुक्त सेना ने एक होकर नेपोलियन के नेतृत्व वाली फ्रांसीसी सेना को हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि यह किसने कहा था कि एडॉल्फ हिटलर जर्मनी है और जर्मनी एडॉल्फ हिटलर है। जो हिटलर के लिए वचनबद्ध है वह जर्मनी के लिए भी वचनबद्ध है। ये जो है वो आर हेस यानी रुडोल्फ हेस के द्वारा कहा गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से यहूदियों की धार्मिक पुस्तक कौन सी है। यहूदियों की धार्मिक पुस्तक है मूसा संहिता। यह जो है वो पूर्णतः रूप से यहूदी धर्म के उपदेश, संस्कृति और प्रथा पर आधारित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, मूसा संहिता। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पृथ्वी की भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण के स्थान की कोणीय दूरी का वर्णन करने के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है। तो यह अक्षांश का उपयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री, अक्षांश का उपयोग जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि लॉरेंज बर्क वक्र जो है वो क्या दर्शाता है। लॉरेंज वक्र की अगर बात करते हैं तो आय या धन के वितरण का एक चित्र में प्रतिनिधित्व है। यह जो है वो मैक्सो लॉरेंज के द्वारा उन्नीस सौ पाँच में धन वितरण की असमानताओं का प्रतिनिधित्व करने के लिए विकसित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू, आय वितरण। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अपने आकार और पदचिन्ह की दृष्टि से निम्नलिखित में से पृथ्वी की सबसे बड़ी ज्वालामुखी कौन सी है। तो तापू मौसूफ जो है वो विश्व की सबसे विशाल ज्वालामुखी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अर्थव्यवस्था की एक ऐसी स्थिति को क्या कहा जाता है जिसमें एक खरीदार और कई विक्रेता होते हैं, तो उसको मोनोपोली यानी एक अधिकार कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मीनाक्षी मंदिर जो है वो कहाँ स्थित है? मीनाक्षी मंदिर जो है वो तमिलनाडु के मुदेरे में पेंगी नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर एक तमिलनाडु। यह मंदिर जो है वो पार्वती, जिन्हें कि मीनाक्षी के नाम से जाना जाता है, और उनके पति शिव को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कोरडा रामना निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो यह एक भारतीय भारोत्तोलक है, मतलब वेट लिफ्टिंग से। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मोहिनीअट्टम जो है वो किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो मोहिनीअट्टम जो है वो केरल का है एक शास्त्रीय नृत्य। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर केरल का। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। इसका अगर आपको pdf चाहिए तो pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं यहाँ पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो इसका ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ इसका pdf जो है वो ऑलरेडी आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया गया है। Thanks for watching.